नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Kairos UPSC में। Right time at the right moment. तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, coffee club often seen in news is. आपको बताना है कि कॉफ़ी क्लब न्यूज़ में रहता है तो वह क्या है। आपके सामने ऑप्शन है, option A group of creditor nations whose objective is to find workable solution to payment problems faced by debtor nation. क्या कोई लेनदार और देनदार देशों के बीच में, बिटवीन द कंट्रीज, ऐसा कोई ग्रुप बना हुआ है? ऑप्शन दूसरा है आपके सामने, group of countries objecting to the expansion of permanent membership of the UNSC. क्या यूएनएससी के रिलेटेड ऐसा कोई ग्रुप है जिनको कोई ऑब्जेक्ट है किसके बारे में? यूएनएससी के एक्सपांशन के बारे में। आपके सामने तीसरा ऑप्शन है, intergovernmental organisation to stimulate economic progress and world trade. क्या ऐसा कोई एक इंटरनेशनल गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है जो कॉफ़ी क्लब के नाम से जाना जाता है? और आपके सामने चौथा ऑप्शन यानी कि डी है, group which protects coffee growers yield and livestock. क्या जो कॉफ़ी के पाक का उत्पादन करते हैं उनका प्रोटेक्ट करने के लिए और उनके लाइवलीहुड, यील्ड वगैरह के बारे में बात करने के लिए ऐसा कोई ग्रुप बनाया है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी, यानी कि ऐसा एक ग्रुप है जो यूएनएससी के एक्सपांशन के लिए जो जी से जी फोर कंट्री जो है, कौन सी जी फोर कंट्री है आपको बताना है कि इन जी फोर कंट्री को अगर यूएनएससी में परमानेंट सीट मिलती है तो उनका विरोध करने के लिए, उनको अपोज करने के लिए कॉफ़ी क्लब बनाया हुआ है। अब जी फोर कौन से कौन से कंट्री है उसके बारे में आपको बता देता हूँ। एक हो गया हमारा प्यारा भारत, दूसरा हो गया जापान, तीसरा हो गया ब्राज़ील और चौथा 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 बोलो बोलो बोलो, हाँ चौथा हो गया जर्मनी। तो इन चार देशों के बीच में एक संधि बनी हुई है कि हम सब चारों मिलके एक दूसरे के लिए यूएनएससी में परमानेंट सीट की बात करेंगे। लेकिन इन चारों को मिलता है तो इन चारों को ओपोज करने के लिए एक ग्रुप बनाया हुआ है जिसका नाम है कॉफ़ी क्लब। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी। ठीक है, देखिए देख लेते हैं कि इनमें कौन-कौन से इनमें कौन-कौन से कंट्री का शा-, कंट्री शामिल है। जैसे कि इसमें हो गया Italy, Spain, Australia, Canada, South Korea, Argentina और हमारा सबसे प्यारा वाला पड़ोसी कौन है? पाकिस्तान। ठीक है, तो इन देशों से मिल, इन देशों ने मिल के क्या बनाया हुआ है? कॉफ़ी क्लब बनाया हुआ है, जिनका ऑफिशियल नाम है यूनाइटिंग फॉर कंसेंसस। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन है, Jatan often seen in news, TV समाचारों में जतन नाम का कुछ चल रहा था, वो कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर आता है? चलिए आपको बताना है क्या ministry of culture and tourism में है, मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स में है, मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स और इंडस्ट्री में है, या फिर मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई में है। इन चारों में से किन के बारे में हमें जतन सुनने को मिलता है? तो हमारा सही आंसर है ऑप्शन ए, यानी कि ministry of culture and tourism. अब देख लेते हैं जतन क्या है। तो फ्रेंड्स जतन जो है वो जतन एक वर्चुअल म्यूजियम बिल्डर है, एक software being use for digitising records of antiques. जो भी हमारे एंटिक्स है, किसी की मूर्ति हो गई, कोई स्टेच्यू हो गया, किसी के साथ साथ कोई एक बड़ा सा आर्टिक्स हो गया, तो उन सबको प्रोटेक्ट करने के लिए और उन प्रोटेक्शन के साथ साथ उनका एक वर्चुअल म्यूजियम बनाने के लिए जतन नाम का कुछ समाचारों में हमें मिलता था। ठीक है, कि जैसे कि जतन के थ्रू हम इन सारे एंटिक्स को ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे हम देख सकते हैं, portal for the public view. चलिए आपको बताना है कि जतन का फुल फॉर्म क्या है। क्या बताना है, इन जतन का फुल फॉर्म क्या है। ठीक है, चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, Hiroshima AI process was recently initiated by. आपको बताना है कि हिरोशिमा एआई प्रोसेस जो है वो रिसेंटली क्या हुआ था, इनिशिएटेड किया किया गया था, तो किन के द्वारा? अब आपके सामने ऑप्शन है ईयू यानी कि European Union, Chip four Alliance, Financial Action Task Force और जी सेवन। देखिए आप इनमें से ऐसा कोई तुक्का नहीं लगा सकते कि यह हिरोशिमा है तो यह जापान से होगा, क्योंकि ऑप्शन में तो कोई जापान है ही नहीं। लेकिन आप इतना एलिमिनेट कर सकते हो कि अगर ये हिरोशिमा से इनिशिएटेड हुआ है तो इसमें जापान कंट्री तो होगा ही होगा, ठीक है, और यूरोपियन यूनियन में जापान नहीं आता है। चलिए एक ऑप्शन आप एलिमिनेट कर सकते हो, लेकिन बाकी आपको ऐसे क्वेश्चन टिक करने के लिए पता होना चाहिए कि कौन सा ऑप्शन सही है। ऑप्शन बी है chief for alliance, option C है फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स और ऑप्शन डी है जी सेवन। तो फिलहाल इस क्वेश्चन का सही आंसर है जी सेवन। अब देख लेते हैं थोड़ा इनके बारे में फ्रेंड्स। तो रिसेंटली जी सेवन समिट, अभी एक जी सेवन समिट हुई थी, कहाँ पे हुई थी? हिरोशिमा जापान में। वहाँ पे उन्होंने क्या किया, हिरोशिमा एआई प्रोसेस को इनिशिएट किया और जब वो कब तक कंक्लूड होगी, दिसंबर 2023 में। किसके लिए है? तो signalling a significant step towards regulating. Yes, आपको पता होना चाहिए ऐसा कुछ शुरू हो चुका है, रेगुलेटिंग आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। उसके लिए क्या लिखा है हमने, क्या कौन सी प्रोसेस किया हुआ है? हिरोशिमा एआई प्रोसेस। ठीक है, यह जी सेवन ब्लॉक के बारे में हमें बताता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर था ऑप्शन डी जी सेवन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है, ट्रेड डेफिशिएट इम्प्लाइज। आपको बताना है trade deficit implies option A fall in exports, option B rise in imports, option C appreciation of currency और option D imports greater than export during a given time period. तो ट्रेड डेफिसिट कब कहा जाता है? क्या फॉल इन एक्सपोर्ट्स होता है? अगर एक्सपोर्ट गिर गया तो क्या उससे हमारा ट्रेड डेफिसिट इम्प्लाइज कर सकते हैं? उससे हमें स्पष्ट पता होता नहीं है। चलिए ऑप्शन बी है राइज इन इंपोर्ट्स, क्या ये भी एक सही आंसर है? नहीं, ये भी एक सही आंसर नहीं बन रहा है। Option C appreciation of currency, क्या हमारी करेंसी जो स्ट्रांग होती है क्या उससे हमें ये बता सकता है? भैया बिल्कुल, ये भी ऑप्शन हमारे सामने सही नहीं लग रहा है। ऑप्शन डी देख लेते हैं, imports greater than export during a given time period. Yes, trade deficit का मतलब ऑप्शन डी सही से बता रहा है कि इंपोर्ट्स ग्रेटर देन एक्सपोर्ट्स, मतलब कि आपका import is not equal to export हो रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे ट्रेड डेफिसिट का मतलब क्या है कि जो हमारा इंपोर्ट है वो इंपोर्ट हमारा ज़्यादा है कंपेयर टू हमारे एक्सपोर्ट से। ठीक है, तो ऑप्शन डी यहाँ पे सही है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, national time release study N T R S 2023 report was released recently by. आपको बताना है कि नेशनल टाइम रिलीज स्टडी यह नाम का रिपोर्ट किन्होंने प्रस्तुत किया था। आपके सामने ऑप्शन है ministry of statistics and programme implementation, option B है नीति आयोग, ऑप्शन सी है central board of indirect taxes और ऑप्शन डी है जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया। तो फिलहाल इसका सही आंसर है ऑप्शन सी। ऑप्शन सी क्या बता रहा है? Central board of indirect taxes. ठीक है, हम देख लेते हैं कि रिसेंटली सीबीआई ने एक रिपोर्ट रिलीज किया है जिसका नाम है नेशनल टाइम रिलीज स्टडीज यानी कि एन टी आर एस 2023। ठीक है, इसका मतलब क्या है और यह क्यों बताता है? तो यह कार्गो रिलीज टाइम बताता है वेरियस पोर्ट्स, भारत के वेरियस पोर्ट्स के कार्गो के रिलीज टाइम बताता है। अब कार्गो क्या होता है फ्रेंड्स, वो तो आपको पता होगा। ठीक है, तो उसके बारे में अगर देख लेते हैं कि what is cargo release time, इसका मतलब होता है the time taken from the arrival of the cargo at the custom station. जैसे कि हमारा कोई एक जहाज़ है, यह जहाज़ हमारे पहुँच चुका है कहाँ पे, अपना एक कंटेनर एक जहाज़ एक कस्टम ऑफिस के पास से पहुँच पहुँच चुका है। And out of charge for domestic clearance in case of imports. अगर इंपोर्ट करना है तो यहाँ पे एक जो हमारी ऑफिस होगी वो ऑफिस के बीच में जब तक उसको क्या मिल जाए, उसको मिल जाए क्लियरेंस। या फिर अगर हमें एक्सपोर्ट करना है तो यहाँ से यहाँ तक का जो टाइम लगता है उसको कहा जाता है कार्गो रिलीज टाइम। ठीक है, चलिए चलते हैं हमारे नेक्स्ट सेगमेंट यानी कि स्टेटिक क्वेश्चन की ओर। और सबसे पहला स्टेटिक क्वेश्चन आपके सामने, consider the following statement, Saint Nimbarka was a contemporary of Akbar. क्या यह सही है? ऑप्शन आपको बताना है करेक्ट में से कौन है, तो आपको पता होना चाहिए कि क्या सेंट निम्बार्क कंटेम्प्ररी थे अकबर के। Option B, sorry sentence B, Saint Kabir was greatly influenced by Sheikh Ahmad Sirhindi. क्या कबीर सर HINDI जो, जो एक, अ, शेख थे उनके थ्रू इन्फ्लुएंस हुए थे क्या? तो आपको बताना है कि इन दोनों में से कौन सा आंसर सही है। तो फिलहाल इन दोनों में से कोई भी आंसर सही नहीं है, यानी कि which of the statement given is correct, neither one और नॉर टू, यानी कि दोनों में से कोई भी एक सही नहीं है। चलो आपको बताना है कि अगर सेंट निम्बार्का अकबर के कंटेम्प्ररी नहीं थे तो फिर किन के थे, ठीक है। और दूसरा बताना है कि सेंट कबीर और शेख अहमद सर HINDI दोनों का टाइम पीरियड कौन सा कौन सा था। क्या लिखना है, दोनों का टाइम पीरियड। फिलहाल इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन डी। चलिए दूसरा क्वेश्चन देख लेते हैं। दूसरा क्वेश्चन आपके सामने है, building Kalyan Mandapas was the noble notable feature of temple construction in the kingdom. आपको पता है कि साउथ में हमारे यहाँ पे क्या थे, द्रविडियन स्टाइल के टेम्पल्स थे। नॉर्थ में हमारे वहाँ पे नागर स्टाइल के टेम्पल थे, और दोनों को मिला के हमारे पास चालुक्य शैली का वेसर शैली के टेम्पल्स थे। तो आपको बताना है कि कल्याण मंडप नाम का जो भी एक फीचर था हमारे टेम्पल में, वो किन के किंगडम के साथ जुड़ा हुआ है। क्या यह चालुक्य के साथ जुड़ा है, या चंदेला, या राष्ट्रकूटा, या विजयनगरा। तो फिलहाल इस क्वेश्चन का सही आंसर है विजयनगरा। ठीक है, चलिए इस क्वेश्चन का सही आंसर है विजयनगरा। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है, In the interim government form in 1946, आपको पता होगा कि 1946 में हमारे यहाँ पे इंडिया को इंडिपेंडेंस देने की शुरुआत हो चुकी थी और उस टाइम पे क्या बना था, एक बनी थी इंटरिम गवर्नमेंट। तो उस इंटरिम गवर्नमेंट के vice president of the executive council कौन थे? उस गवर्नमेंट के vice president of the executive council थे हमारे जवाहरलाल नेहरू, राधाकृष्णन, राजगोपालाचारी या राजेंद्र प्रसाद। इन चारों में से आपको बताना है सही आंसर कौन है। फिलहाल आप अपना क्वेश्चन कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं अपने आंसर्स, और हम देख लेते हैं इस सवाल का आंसर जो कि है जवाहरलाल नेहरू। ठीक है, चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है friends, Hooghly was used as a base of piracy. देखिए पायरेसी करना चाहते हैं कहाँ पे? हुगली में। कौन कर रहा था? बे ऑफ बंगाल में। तो आपको पता होना चाहिए कि या यह पोर्टुगीज थे, क्या फ्रेंच थे, या डेनिश थे, या फिर ब्रिटिश थे। तो जो भारत में सबसे पहले आया उसी ने पायरेसी किया। सबसे पहले कौन आए थे? सबसे पहले आए थे पोर्टुगीज। कब आए थे? सन 1498 के आसपास वास्को दी गामा हमारे यहाँ पे आया था। ठीक है, तो उनके साथ साथ धीरे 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 जो आने वाले पोर्टुगीज थे उन्होंने हुगली को एक बेस बनाया था। कहाँ पे? बे ऑफ बंगाल में। किन के लिए? पायरेसी करने के लिए। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए। चलिए, यह था हमारा आज का आखिरी क्वेश्चन। ऐसे ही क्वेश्चन के लिए हमारे साथ बने रहे। Thank you.